इस महीने बहुप्रतीक्षित Poco M5 Pro 5G smartphone के साथ एक नया POCO F3 संस्करण आधिकारिक हो सकता है। M4 Pro 5G मंगलवार 9 नवंबर को लॉन्च होने वाला है। कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि आगामी हैंडसेट redmi note 11 5G का रिब्रांडेड वर्जन होगा। हालाँकि POCO ने इस अटकलों की आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। याद करने के लिए redmi note 11 5G इस साल की शुरुआत में चीन में आधिकारिक हो गया। नया POCO F3 variant छेड़ा गया। ब्रांड के विशाल फैनबेस की खुशी के लिए POCO ग्लोबल ने घोषणा की है कि यह एक नए POCO F3 संस्करण पर काम कर रहा है। POCO के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट के एक ट्वीट के अनुसार नया मॉडल आज प्रो 5G के साथ लॉन्च हो सकता है। POCO F3 इस साल की शुरुआत में बाजार में आया था। Redmi ने फरवरी में K40 Pro, K40 Pro और मानक Redmi K40 smartphone की विशेषता वाले Redmi K40 श्रृंखला का अनावरण किया। भारत में K40 Xiaomi Mi 11X के रूप में आया। इसी तरह फोन को ग्लोबल मार्केट में POCO F3 के साथ लॉन्च किया गया था। हालाँकि K40 Pro अन्य क्षेत्रों में लॉन्च नहीं हुआ। पिंकविला की एक रिपोर्ट के अनुसार विनिर्देश और अन्य लीक विवरण Redmi K40 Pro संभवतः नए POCO F3 संस्करण के रूप में वैश्विक बाजार में प्रवेश करेगा। फोन स्नैपड्रैगन 870 सो के साथ आता है और इसमें कई अन्य विस्मयकारी विशेषताएं हैं। फोन 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और MEMC के साथ ही 4 AMOLED स्क्रीन को सपोर्ट करता है। हालाँकि नए POCO F3 वेरिएंट में स्नैपड्रैगन 888 जैसा बेहतर Chipset मिलने की संभावना है। इसके अलावा इसमें एक बेहतर कैमरा सेटअप होने की संभावना है और यह लंबी बैटरी लाइफ या बेहतर चार्जिंग सपोर्ट प्रदान करता है। अफसोस की बात है कि टीजर इमेज में नए वेरिएंट के बारे में अहम जानकारी नहीं दी गई है। हालाँकि यदि वर्तमान POCO F3 विनिर्देशों को कुछ भी जाना है तो नए संस्करण में प्रभावशाली विशेषताओं और पर्याप्त रूप से अच्छे विनिर्देशों की पेशकश करने की संभावना है। POCO F3 में 6.67 इंच का AMOLED डिस्प्ले है जो FHD रेजोल्यूशन, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज टच रिस्पॉन्स ऑफर करता है। इसके अलावा स्क्रीन में 2.76 मिलीमीटर पंच होल कटआउट है जिसमें फ्रंट शूटर है। नीचे का बेजल सिर्फ 3.5 मिलीमीटर मापता है। ऑप्टिक्स के लिए POCO F3 में 48 मेगापिक्सल सोनी IMX 582 मुख्य कैमरा LED फ्लैश और अपर्चर के साथ है। इसके अलावा इसमें 8 MP का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है जो 119 डिग्री FOV को सपोर्ट करता है। साथ ही पीछे की तरफ 5 मेगापिक्सल्स का टेली मैक्रो सेंसर है। अपफ्रंट में फोन में 20 मेगापिक्सल्स का शूटर है। कनेक्टिविटी के लिए इसमें USB type C, GPS, Bluetooth, Wi-Fi 6, LTE, 4G और 5G दिया गया है। डिवाइस का वजन एक सौ छियानवे ग्राम है और इसका डायमेंशन एक सौ तिरसठ दशमलव सात बाई छिहत्तर दशमलव चार बाई सात दशमलव आठ मिलीमीटर है।